नमस्कार, NAGPur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि 30 जनवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाई गई। इस अवसर पर शहर में अनेक संगठनों व शासकीय विभागों ने उन्हें भावभीनी आदरांजलि अर्पित की। इस अवसर पर कुछ संगठनों ने ई श्रम कार्ड का वितरण भी किया। इसके अलावा कई अन्य समाजसेवी कार्यक्रम भी आयोजित किए गए। NAGPUR के जिलाधिकारी कार्यालय में शहीद दिवस के अवसर पर जिलाधिकारी आर विमला ने जिला कलेक्टर कार्यालय में शहीदों को श्रद्धांजलि दी। शहीद दिवस के अवसर पर 2 मिनट का मौन भी रखा गया। इस अवसर पर निवासी उपजिलाधिकारी विजया बनकर, डिप्टी कलेक्टर पीयूष चिवंडे, तहसीलदार सूर्यकांत पाटिल, राहुल सारंग, अधीक्षक नीलेश काले सहित अन्य अधिकारी व कर्मचारीगण मौजूद थे। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की 74वीं पुण्यतिथि के अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी और उप महापौर मनीषा धावड़े ने मनपा मुख्यालय के डॉक्टर पंजाबराव देशमुख हॉल में महात्मा गांधी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया। इसी प्रकार महापौर ने हुतात्मा स्मारक सुभाष रोड बालोद्यान में जाकर शहीदों की स्मृति में पुष्पांजलि अर्पित की। इसके अलावा महापौर ने चितारोली, जूनी शुक्रवारी, सतरंजीपुरा, गंजीपेठ, सदर चौक पर गांधी जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर अभिवादन किया। इस अवसर पर धरमपेठ जोन अध्यक्ष सुनील हिरनवार, गांधी बाग जोन अध्यक्ष श्रद्धा पाठक, पार्षद उज्ज्वला शर्मा, रूपा राय, हर्षला साबले, पूर्व उप महापौर कृष्णराव परतेकी, पूर्व पार्षद मनोज साबले, सहायक आयुक्त महेश धामेचा, सहायक स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर विजय जोशी, जनसंपर्क अधिकारी मनीष सोनी आदि मान्यवर उपस्थित थे। NAGPUR शहर जिला कांग्रेस व जागतिक अहिंसा दिन आयोजन समिति द्वारा शहीद दिवस का कार्यक्रम संयुक्त रूप से मनाया गया। इस अवसर पर राष्ट्रीय एकता, अहिंसा व शांति के लिए NAGPUR शहर के सभी कांग्रेस पदाधिकारी कार्यकर्ताओं ने मिलकर प्रार्थना करके सांप्रदायिक सद्भावना की शपथ ली। वेराइटी चौक स्थित महात्मा गांधी की प्रतिमा के समक्ष उनका पसंदीदा भजन रघुपति राघव राजाराम व वैष्णव जनतो तेने कहिए का गायन किया गया। इसके पश्चात पुष्पहार अर्पण कर उनका अभिवादन किया गया। 2 मिनट का मौन धारण करने के पश्चात कार्यक्रम समाप्त हुआ। इस अवसर पर शहर कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष व विधायक विकास ठाकरे, राज्य के खेल व युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार, विधायक advocate Abhijit Vanjari, Congress media cell के अध्यक्ष विशाल मुत्तेमवार, कांग्रेस प्रवक्ता अतुल लोंढे, राष्ट्रीय ओबीसी महासंघ के अध्यक्ष doctor Babanrao Taywade, Prashant Dhawad, doctor Gajraj Hatewar, professor Dinesh Banabakode, doctor Prakash Dhage, Raman Paigwar, advocate Abhay Randive, Sevadal अध्यक्ष प्रवीण आगरे, महिला कांग्रेस अध्यक्ष नैश अली, अल्पसंख्यक सेल के अध्यक्ष इरशाद अली, चिकित्सक सेल के अध्यक्ष डॉक्टर सुधीर आघाव, मिलिंद दुपारे, निखिल धांदे, ब्लॉक अध्यक्ष ज्ञानेश्वर ठाकरे सहित बड़ी संख्या में अन्य कांग्रेस पदाधिकारी तथा कार्यकर्तागण उपस्थित थे।
पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत के मार्गदर्शन में वार्ड दो के पार्षद दिनेश यादव की ओर से राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि के अवसर पर श्रद्धांजलि कार्यक्रम आयोजित किया गया। इसी कार्यक्रम में श्रमिकों को निःशुल्क ई श्रम कार्ड का भी वितरण किया गया। यादव और उनके सहयोगियों ने इस निःशुल्क ई श्रम कार्ड वितरण शिविर के सफल आयोजन के लिए पूरे एक महीने तक कड़ी मेहनत की थी। इस अवसर पर साहेबराव सिरसाट, तुषार नंदागवली, सुरेश पाटिल, अकील अफसर, सतीश पाली, अजमल अहमद, सुहास नारनवरे, दुर्गेश पांडे, अजय वंजारी, आतिश रामटेके, पुरुषोत्तम बोरकर, जमील अंसारी, बंटी गणवीर आदि उपस्थित थे। महात्मा गांधी की पुण्यतिथि के अवसर पर प्रदेश कांग्रेस अल्पसंख्यक सेल की ओर से पश्चिम Nagpur जाफरनगर में श्रद्धांजलि कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस अवसर पर विभाग अध्यक्ष ओवैस कादरी, शहर अध्यक्ष इरशाद अली, प्रदेश सचिव सैयद मुमताज, प्रदेश सचिव जावेद पठान, ताजुद्दीन काजी, शाइस्ता परवीन, काशिफ खान, माजिद खान, रिजवान शेख, हाजी मुमताज अहमद, सैयद मुबशिर, आतिफ खान, शाहरुख शेख, शोएब अख्तर, उमर खान, मोहम्मद नसीम, नासिर खान, सोहेल खान आदि पदाधिकारी तथा कार्यकर्तागण उपस्थित थे। भाजपा स्वच्छ भारत अभियान पश्चिम मंडल Nagpur द्वारा आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में गणतंत्र दिवस के अवसर पर स्वच्छता संबंधी जनजागृति के लिए ई रिक्शा रैली का आयोजन किया गया। इस रैली में स्वच्छता, जल संरक्षण, वृक्ष संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण, प्लास्टिक निषेध आदि विभिन्न विषयों पर स्लोगन के बैनर प्रदर्शित किए गए। ये रैली लॉ कॉलेज चौक से प्रारंभ होकर धर्मपेट, शंकर नगर, रामनगर, रविनगर, फुटाला तालाब होते हुए लॉ कॉलेज चौक पर समाप्त हुई। रैली में वरिष्ठ नगर सेवक सुनील अग्रवाल, धर्मपेट जोन के सभापति सुनील हिरनवार, संदीप जाधव, अश्विनी जिचकार, राजेश कनोजिया, सुचित्रा नशीने, भोलानाथ सहारे, उपेंद्र वालदे, प्रणीता लोखंडे, मीता गुप्ता, अनुपमा सायरे, स्मृति राघव, संजीवनी चौधरी, श्रीकांत तिवारी, स्वच्छ भारत अभियान पश्चिम मंडल के अध्यक्ष सुधीर कपूर, महामंत्री अरविंद भंसाली, नीतू अतकुलवार, सहसंपर्क प्रमुख कमलेश ठक्कर, कोषाध्यक्ष सरला बागड़ी, उपाध्यक्ष बसंत देसराज, संगीता जगताप, सुधीर आनंद, योगिता झारारिया, प्रमीला हरडे, वीरेंद्र अतकुलवार, शैलेंद्र, राहुल महाजन, आरोही, राज, वीना आनंद, रुद्र, मनीष महल्ले, अरुण जैन तथा अन्य सदस्यों की बड़ी संख्या में उपस्थिति रही। रैली के सफल आयोजन के लिए महामंत्री अरविंद भंसाली ने सभी के प्रति आभार व्यक्त किया और आगे भी इस तरह के जनजागृति अभियान जारी रखने की उम्मीद जताई। दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय जरीपटका के राजनीति शास्त्र विभाग तथा राष्ट्रीय सेवा योजना विभाग द्वारा राष्ट्रीय मतदार दिवस के उपलक्ष्य में महाविद्यालय की प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार के मार्गदर्शन में तथा डॉक्टर बबीता थुल, डॉक्टर तनुजा राजपूत के नेतृत्व में चित्रकला स्पर्धा का सफलतापूर्वक आयोजन किया गया।
इस प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार प्रियांशी चौधरी बीए प्रथम वर्ष तथा द्वितीय पुरस्कार अपर्णा पटले बीए द्वितीय वर्ष को पीयूष चिवंडे मतदार नोंदणी अधिकारी सत्तावन Nagpur उत्तर अनुसूचित जाति विधानसभा मतदार संघ Nagpur के हस्ते प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ। इस उपलक्ष्य में महाविद्यालय की प्राचार्य, कार्यक्रम अधिकारी, प्राध्यापिका द्वारा मेधावी छात्राओं का सम्मान किया गया। संत स्वामी खिलूराम साहिब की एक जयंती पर मनपा के पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा, मंगलवारी जोन अध्यक्ष प्रमीला मथरानी, कर वसूली समिति अध्यक्ष महेंद्र धनविजय, नगर सेविका सुषमा चौधरी के अथक प्रयास से संत फकीरा साई, उदासी दरबार के संत साई सन्मुखदास उदासी, तुलसीदास खुशालानी, पंडित कृष्णकांत पांडे की उपस्थिति में संत स्वामी खिलूराम मार्ग का नामकरण किया गया। मनपा के पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा, प्रमीला मथरानी, महेंद्र धनविजय, नगर सेविका सुषमा चौधरी, पूर्व विधायक मिलिंद माने, भाजपा उत्तर मंडल अध्यक्ष संजय चौधरी, महिला आघाड़ी अध्यक्ष डॉक्टर सरिता माने, श्रीचंद चावला, राजेश बद्धानी, प्राचार्य विजय केवल रामानी, चांदूराम मुक्तिधाम के अध्यक्ष वीरभान तुलसवानी, मोटाराम चेलवानी, शामनदास तुलसवानी, प्राचार्य पीडी केवल रामानी, महेश चावला, जयदेव केवल रामानी, हीरालाल भगत मुक्तिधाम के सदस्यों के हस्ते बोर्ड का अनावरण किया गया। उपस्थित अतिथियों और मान्यवरों का दरबार के सदस्यों ने शॉल पहनाकर स्वागत किया। वीरेंद्र कुकरेजा ने अपने संबोधन में संत साहिब की जयंती की शुभकामनाएं दी। इस अवसर पर वार्ड अध्यक्ष मनीष दासवानी, जगदीश वंजानी, महिला अध्यक्ष उषा दानी, सीमा मेश्राम, विजय तांबे, ओम सेवानी, चिराग गोधानी, अमर मयानी, संजय हेमराजानी, राजेश भट्ट, राजेश मखीजानी, नंदकिशोर वर्मा व अन्य पदाधिकारी व कार्यकर्तागण उपस्थित थे। वैश्य एकता परिषद Nagpur Maharashtra की महिला परिषद द्वारा मकर संक्रांति के अवसर पर समिति की उपाध्यक्षा रंजना गुप्ता के नेतृत्व में हल्दी कुमकुम का कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर तमाम महिलाओं द्वारा लोकगीतों के बीच हर्षोल्लास के साथ कार्यक्रम मनाया गया। महिलाओं ने सुंदर गीतों की प्रस्तुति दी। इस कार्यक्रम का सफल आयोजन सरोज रामकृष्ण गुप्ता तथा उनकी सहेलियों ने किया। इस अवसर पर रंजना गुप्ता, शिखा गुप्ता, रंजना गुप्ता, सरोज गुप्ता, संगीता अग्रहरी, नीलिमा शिवहरे, ममता गुप्ता, रेणु शिवहरे, ब्रजेश्वरी शिवहरे, अलका गुप्ता, खुशबू गुप्ता, अर्चना गुप्ता, रानी गुप्ता, गायत्री शिवहरे, ज्योति गुप्ता, प्रेमा गुप्ता, दीपा शिवहरे, रामा गुप्ता, पुष्पा गुप्ता, लक्ष्मी शिवहरे आदि महिलाएं एवं परिषद की सदस्याएं उपस्थित थी। कार्यक्रम का संचालन रंजना गुप्ता ने किया। कार्यक्रम वैश्य एकता परिषद के डोंगरे लेआउट श्रद्धानंद पेठ स्थित कार्यालय में संपन्न हुआ। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पौली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। हाल ही में पश्चिम विदर्भ क्षेत्र की एक अग्रणी हिंदी दैनिक के संपादक अनिल अग्रवाल को महाराष्ट्र स्तर पर पत्रकारिता के क्षेत्र में सर्वोत्कृष्ट व प्रतिष्ठित माना जाने वाला दर्पण पुरस्कार समारोह पूर्वक प्रदान किया गया। खापर्डे बगीचा परिसर स्थित एक सभागृह में आयोजित समारोह में राज्य की महिला व बाल विकास मंत्री तथा अमरावती जिले की पालक मंत्री एडवोकेट यशोमती ठाकुर के हाथों संपादक अनिल अग्रवाल को यह पुरस्कार प्रदान कर सम्मानित किया गया। पालक मंत्री यशोमती ठाकुर की अध्यक्षता में आयोजित इस समारोह में बतौर प्रमुख अतिथि शहर के महापौर चेतन गावंडे, प्रभारी विभागीय सूचना उपसंचालक हर्षवर्धन पवार, उपजिला सूचना अधिकारी अपर्णा यावलकर, संपादक एडवोकेट दिलीप एडतकर तथा प्रोफेसर डॉक्टर अनंत मराठे उपस्थित थे। कार्यक्रम की शुरुआत में सभी गणमान्य व्यक्तियों ने स्वर्गीय बालासाहेब मराठे, स्वर्गीय अरुण मराठे, दर्पणकार बालशास्त्री जांभेकर तथा मंडल व मातृभूमि परिवार के पितृपुरुष स्वर्गीय जुगल किशोर अग्रवाल की तस्वीर पर माल्यार्पण कर दीप प्रज्वलन किया। इसके पश्चात मराठे व अग्रवाल परिवार ने सभी गणमान्य व्यक्तियों का पुष्पगुच्छ व स्मृति चिन्ह देकर सत्कार किया। इसके पश्चात पालक मंत्री एडवोकेट यशोमती ठाकुर के हाथों संपादक अनिल अग्रवाल को दर्पण पुरस्कार प्रदान कर उन्हें सम्मानित किया गया। एडवोकेट ठाकुर ने कहा कि ये तमाम वरिष्ठ पत्रकार समाज के लिए एक प्रेरणा स्रोत है। ग्राम पंचायत रायपुर अंतर्गत वार्ड छह में जिला परिषद सदस्य दिनेश बंग के अथक प्रयास से पंद्रह वित्त आयोग के अंतर्गत पंद्रह लाख रुपए के भूमिगत नाले के निर्माण कार्यों का भूमि पूजन पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग के हाथों से किया गया। इस अवसर पर जिला परिषद सदस्य दिनेश बंग, हिंगना पंचायत समिति के सभापति रूपाली खाड़े, पंचायत समिति सदस्य सुनील बोंदाड़े, संजय गांधी निराधार समिति के पूर्व अध्यक्ष विठ्ठलराव कोहाड़, पूर्व सरपंच इनायतुल्लाह, ग्राम पंचायत उपसरपंच दीपावली कोहाड़, ग्राम पंचायत सदस्य सिराज शेटे, रफीक महाजन, दत्तात्रय अड्यालकर, लक्ष्मण बोदलखंडे, जावेद महाजन, हरीश आंबेडकर, स्वीटी इटनकर, सुलभा कैकाडे, चित्रा इटनकर, भैयाजी बनकर, भास्कर धार्मिक, विनोद शेंद्रे, एकनाथ देवारे, देवराव चांदेकर, सुरेश कैकाडे, रामदास कोहाड़, पुरुषोत्तम नंदनवार, भोजराज बारापत्रे, ग्राम विकास अधिकारी वाबिटकर तथा अन्य ग्रामवासी उपस्थित थे।
आधार बहुउद्देशीय संस्था Nagpur तथा डॉक्टर आम्बेडकर फाउंडेशन सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय, भारत सरकार नई दिल्ली के संयुक्त तत्वावधान में मनसर स्थित रामधाम में संत नामदेव महाराज जयंती समारोह बड़े उत्साह से मनाया गया। इस अवसर पर कार्यक्रम के अध्यक्ष रामधाम तीर्थ क्षेत्र के प्रणेता व रामधाम के संस्थापक चंद्रपाल चौक से प्रमुखता से उपस्थित थे। उन्होंने बताया कि संत नामदेव महाराज ने दुख से मुक्ति पाकर सुख, शांति और समाधान पाने के लिए नाम स्मरण का सरल मार्ग दुखी एवं पीड़ित लोगों को दिखाया। उन्होंने संपूर्ण जीवन काल तक भ्रमण कर विश्व शांति का संदेश दिया। महिला व बालक हक एवं संरक्षण विषय पर प्रमुख अतिथि एडवोकेट अंजलि साल्वे विटनकर ने मान्यवरों का मार्गदर्शन किया। इस अवसर पर वीरेश आश्चनकर, दीपा चौहान, नरेंद्र काले, ललिता दोंदलकर आदि उपस्थित थे। मंच संचालन संस्था अध्यक्ष संजय पवार ने किया। मान्यवरों का आभार ममता मडावी ने माना। कार्यक्रम के समापन के पश्चात महाप्रसाद का आयोजन किया गया। हाल ही में बाबा ताजुद्दीन की 26वीं हर्षोल्लास से मनाई गई। इस अवसर पर शाही इमाम खुर्शीद आलम साहब के हाथों से हमेशा की तरह परचम पेश किया गया। दूर हैदराबाद से साइकिल से आए दस्तगीर भाई का इस्तकबाल किया गया। हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के सचिव ताज अहमद राजा भाई के हाथों उनकी दस्तारबंदी की गई। खादिम अजहरुद्दीन ताजी ने सभी जायरीनों का स्वागत किया। इसके पश्चात दरबार शरीफ में ट्रस्ट के सदस्यों द्वारा लंगर बांटा गया। कार्यक्रम के दौरान कोविड प्रोटोकॉल का पूर्ण अनुशासन से पालन किया गया। Nagpur शहर के प्रथम महापौर और पूर्व मंत्री बैरिस्टर शेषराव वानखेड़े की पुण्यतिथि के अवसर पर Nagpur महानगर पालिका मुख्यालय के उद्यान में स्थित उनकी प्रतिमा पर महापौर दयाशंकर तिवारी, उप महापौर मनीषा धावड़े ने माल्यार्पण कर उनका विनम्र अभिवादन किया। इस अवसर पर मनपा के सहायक आयुक्त महेश धामेचा, सहायक स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर विजय जोशी, मनपा के जनसंपर्क अधिकारी मनीष सोनी आदि मान्यवर उपस्थित थे। इस अवसर पर महापौर तिवारी और अन्य मनपा पदाधिकारियों ने शहर के प्रथम महापौर के तौर पर बैरिस्टर शेषराव वानखेड़े के अपार योगदानों पर प्रकाश डाला और कहा कि शहर को एक सक्षम प्रशासनिक व्यवस्था प्रदान करने में उनकी अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका रही। कामठी मार्ग स्थित गुरुद्वारे के समीप महामेट्रो द्वारा चार स्तरीय परिवहन ब्रिज का निर्माण कार्य युद्ध स्तर पर किया जा रहा है। अब तक 1600 टन वजन के लोहे के स्ट्रक्चर में से 700 टन के कार्य पूर्ण हो चुके हैं। दरअसल इस पूरे निर्माण कार्य में सबसे अधिक चुनौतीपूर्ण ब्रिज निर्माण का कार्य है। 24 घंटे महामेट्रो की टीम इस निर्माण कार्य को सफलतापूर्वक अंजाम देने में जुटी हुई है। भारतीय रेलवे से कार्य के लिए कुल 24 घंटे का ब्लॉक मांगा गया है। रेलवे लाइन के ऊपर कार्य करने के लिए 700 टन वजन के गर्डर को लगाने में साढ़े चार घंटे का समय लगेगा। इस पूरे पुल के गर्डर का कुल वजन 1640 टन है। गर्डर लॉन्च के बाद कंक्रीट का काम होगा, उसके बाद रेलवे लाइन और OHE का काम होगा। अब तक आठ घंटे के ब्लॉक को महामेट्रो ने लिया है। इसके ब्रिज में लोहे की संरचना की मुख्य विशेषताएं इस प्रकार हैं। संरचना जमीन से 24 मीटर ऊपर, 80 मीटर लंबी और 18 मीटर चौड़ी है। इसका कुल वजन 1634 टन है। सात लाख अठहत्तर हजार height strength friction grip bolt का इस्तेमाल संरचना को खड़ा करने में किया गया है।
दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय राष्ट्रीय सेवा योजना द्वारा राष्ट्रीय बालिका दिवस ऑनलाइन मनाया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार ने की। उन्होंने कहा कि ये दिवस 2008 में केंद्र सरकार की महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा भारतीय समाज में लड़कियों के सामने आने वाली असमानताओं के बारे में जन जागरूकता फैलाने के लिए शुरू किया गया था। कार्यक्रम में तीन वर्ष से बारह वर्ष की आयु की बालिकाओं ने विविध प्रतियोगिता में भाग लिया, जिसमें नृत्य, चित्रकला, गायन का अप्रतिम प्रदर्शन किया गया। काम्या गंगवानी एवं विधि गंगवानी को प्रथम पुरस्कार दिया गया। कार्यक्रम का संचालन एवं अतिथि परिचय जया गंगवानी ने किया। कार्यक्रम का आयोजन डॉक्टर तनुजा राजपूत ने किया। राज्य सरकार द्वारा सुपर बाजार में वाइन बेचने की छूट का भाजपा ने तीव्र विरोध किया है। शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके ने इस निर्णय का विरोध करते हुए कहा कि हजारों समस्याओं को छोड़कर महाविकास आघाड़ी सरकार राज्य के नागरिकों को नशेड़ी बनाने पर तुली हुई है। राज्य में एसटी कामगारों पर भीख मांगने की नौबत आ गई है। किसान आत्महत्या कर रहे हैं। ग्राहकों को बिजली के अनाप शनाप बिल आ रहे हैं, जिससे नागरिक त्रस्त है। कोविड से लोग बीमार पड़ रहे हैं। बड़ी संख्या में लोग मर रहे हैं। उनके रिश्तेदार अस्पतालों में अनेक समस्याओं का सामना कर रहे हैं। देश में मरीजों और मौतों का सर्वाधिक आंकड़ा महाराष्ट्र से ही लगातार सामने आ रहा है। मुख्यमंत्री दो महीने से ज्यादा घर में रहे हैं। आते ही उन्होंने सुपर बाजार एवं किराना दुकान में वाइन बेचने की अनुमति देने का निर्णय ले लिया। दटके ने कहा कि मंत्रिमंडल की बैठक में हमें उम्मीद थी कि सरकार राज्य की जनता को कोई विशेष कल्याणकारी तोहफा देगी, पर दिया दारू बेचने की अनुमति का तोहफा। दटके ने कहा कि फडणवीस सरकार ने चंद्रपुर में शराबबंदी की थी, पर महाविकास आघाड़ी सरकार ने चंद्रपुर में शराबबंदी का नियम हटा दिया। वाड़ी के निकटवर्ती दाभा क्षेत्र में अब बड़े पैमाने पर निवासी क्षेत्रों का विस्तार हो रहा है। इसी के साथ इस क्षेत्र में हाल ही में चोरियों और अन्य प्रकार के आपराधिक मामलों में वृद्धि होने की घटनाओं से नागरिक बेहद चिंतित हो गए हैं। अतः उत्तर भारतीय सभा वाड़ी के एक प्रतिनिधि मंडल द्वारा गिट्टी खदान पुलिस स्टेशन जाकर इस समस्या पर वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों का ध्यान आकर्षित किया गया। उत्तर भारतीय सभा के Nagpur जिला अध्यक्ष राम प्रताप शुक्ला, वाड़ी शाखा अध्यक्ष प्रवीण सिंह, उपाध्यक्ष सुष्मित सिंह ने नवनियुक्त पुलिस निरीक्षक का पदभार संभालने वाले बापू ढेरे का पुष्पगुच्छ देकर स्वागत व अभिनंदन किया। इसके पश्चात प्रतिनिधि मंडल के सदस्यों ने दाभा परिसर के बढ़ते क्षेत्रफल और आबादी को देखते हुए पुलिस सुरक्षा व गश्त में वृद्धि की आवश्यकता के बारे में पुलिस अधिकारियों को अवगत कराया। आए दिन चोरी व लूटपाट की घटनाओं से स्थानीय नागरिक बहुत चिंतित है। इसी स्थिति को देखते हुए प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों ने दिन रात पुलिस पेट्रोलिंग बढ़ाने के साथ साथ तमाम घरों में हुई चोरी की वारदातों में अपराधियों को पकड़ने की मांग की। पुलिस निरीक्षक बापू ढेरे ने इस विषय पर उचित कार्रवाई करने और नागरिकों को चिंता न करने का आश्वासन दिया।
हाल ही में इटगांव के आनंद मार्ग आश्रम में आनंद मार्ग प्रचारक संघ की ओर से तीन दिवसीय सेमिनार का शुभारंभ संपन्न हुआ। मानवतावाद आदि विषयों पर सेमिनार में चर्चा की गई। समाज में फैली हुई विषमता, गरीबी, शोषण और अंधविश्वास से मुक्ति दिलाने के लिए प्रगतिशील उपयोगी तत्व बहुत ही सुंदर साधन आत्मसात करने हेतु इटगांव स्थित आनंद मार्ग आश्रम में आनंद मार्ग प्रचारक संघ द्वारा तीन दिवसीय सेमिनार कार्यक्रम का आयोजन किया गया। सेमिनार की शुरुआत में आनंद मार्ग के संस्थापक आनंद मूर्ति के तैल्य चित्र में पुष्पांजलि अर्पित कर अभिवादन किया गया। तीन दिवसीय धर्म सम्मेलन के प्रथम दिन इटगांव के समस्त आनंद मार्ग एवं उसके आसपास के आनंद मार्गियों ने प्रवचन का मानसिक एवं आध्यात्मिक लाभ उठाया। कार्यक्रम का शुभारंभ बाबा नाम केवलम के तीन घंटे के अखंड संकीर्तन से हुआ। इसके बाद आनंद मार्गियों ने प्रभात संगीत, साधना, योगासन, पांचजन्य, ईश्वर प्राणिधान आदि गतिविधियां की। आचार्य रुद्र प्रकाशानंद अवधूत ने कहा कि चींटियों के पास आंख नहीं होती, पर आंतरिक चेतना से उन्हें सब पता चलता है। इसी तरह गरुड़, बिल्ली तथा अन्य पशु पक्षी एवं प्राणियों को भी अपने आसपास में हो रही घटनाओं का सब पता चल जाता है।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।